bani israel par Allah ka azab hazrat musa ali salam ki qaum bani israel par azab। इसके बाद उन पर टिड्डियों का अजाब आया या जुएं या कोई छोटा सा कीड़ा है, उस कीड़े ने जो खेतियां और फल बाकी बचे वो खा लिए, कपड़ों में घुस जाता था और खाल चमड़ी को काटता था, खाने में भर जाता था। अगर कोई दस बोरी गेहूं चक्की पर ले जाता तो तीन सेर वापस लाता, बाकी सब कीड़े खा जाते। ये कीड़े फिरौनियों के बाल, भंवे, पल के चाट गए, जिस्म पर चेंचक की तरह अबले पड़ते फिर निशान पड़ जाते, सोना दुश्वार कर दिया था। इस मुसीबत से फिरौनी चीख पड़े और उन्होंने hazrat musa ali salam से अर्ज किया, हम तौबा करते हैं, आप इस बला के दफा होने की दुआ फरमाइए। आप अलैहिस्सलाम की दुआ से अल्लाह ताला ने उनकी इस मुसीबत को भी सात दिन के बाद दूर फरमाया। लेकिन फिरौनियों ने फिर वादा तोड़ दिया और ईमान न लाए, बल्कि पहले से ज्यादा बुरे अमाल शुरू कर दिए। एक माह उनका फिर आराम से गुजर गया। फिर अल्लाह ताला ने उन पर मेंढक भेजे और ये हाल की आदमी बैठता था तो उसकी मजलिस में मेंढक भर जाता था, बात करने के लिए मुंह खोलता तो मेंढक कूद कर मुंह में दाखिल हो जाता था। हाथों में मेंढक, खाने में मेंढक और चूल्हों में मेंढक भर जाता था, जिससे आग बुझ जाती थी। लेटते तो मेंढक ऊपर सवार हो जाते थे। इस मुसीबत से फिरौनी रो पड़े और hazrat musa ali salam से अर्ज की, इस दफा हम पक्का वादा करते हैं कि तौबा करेंगे, ईमान लाएंगे, आप दुआ करें ये मुसीबत हमसे टल जाए। hazrat musa ali salam ने उनसे अहद लेकर फिर दुआ फरमाई। सात दिन ये अजाब भी उन पर रहा। आखिर hazrat musa ali salam की दुआ से ये भी दूर हुआ। एक महीना उनका फिर अमन व आफियात में गुजर गया, लेकिन उन्होंने फिर वादा तोड़ दिया और अपने कुफर पर बरकरार रहे। फिर अल्लाह ताला ने उन पर खून का अजाब नाजिल किया, कुएंों का पानी, नहरों का पानी और चश्मों का दरियाए नील का पानी, यहाँ तक कि हर पानी उनके लिए ताज़ा खून बन गया। उन्होंने फिरौन से इसकी शिकायत की तो उसने कहा, hazrat musa ali salam ने अपने जादू से तुम्हारी नज़रबंदी की है। उन्होंने कहा, नज़रबंदी कैसे? क्या हमारे बर्तनों में खून के अलावा पानी का कोई निशान नहीं है? उसने क़िब्ती और इज़राइल को एक ही बर्तन से पानी पीने का आदेश दिया, परंतु इससे भी उन्हें कोई लाभ न हुआ। bani israel जब निकलते तो पानी ही निकलता, लेकिन जब इसी बर्तन से किब्ती निकलते तो खून निकलता। फिरौन की औरतें प्यास से थक गईं और bani israel की महिलाओं के पास आई और उनसे पानी मांगा, जिससे उनके बर्तन का पानी खून बन गया। फिरौन का प्यास की शिद्दत से बुरा हाल था। जब वह इस मुसीबत से भारी हो गए तो उन्होंने hazrat musa ali salam से दुआ की दरख्वास्त की और ईमान लाने का वादा किया। hazrat musa ali salam ने दुआ की। इस तरह ये अजाब भी सात दिन के बाद ख़त्म हो गया, लेकिन ये लोग फिर भी ईमान नहीं लाए। उन पर तमाम अजाब एक एक हफ्ता रहा।
जब भी कोई सज़ा आती तो hazrat musa ali salam से ईमान लाने का वादा करते कि आप दुआ करें कि अगर यह अजाब हम पर से हटा दिया जाए तो हम ईमान ले आएंगे। एक महीना आराम से गुजरता, फिर दूसरे अजाब में मुब्तला हो जाते। उन्होंने ईमान लाने का वादा किया लेकिन तोड़ दिया। अल्लाहु अकबर। जहां सजा नाजिल हुई वहां bani israel भी थे और फिरौन किब्ती भी वहीं थे, लेकिन यह अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान है कि सजा सिर्फ फिरौन किब्ती पर नाजिल हुई। बेशक हर चीज के लिए अल्लाह ताला जिम्मेदार है और उसका फजल है कि हमें दुनिया की सबसे बड़ी दौलत ईमान नसीब फरमाया।